Hello guys, welcome to the another video. तो आज भी market जो है एक बहुत बड़े परसेंटेज के साथ बंद हुआ है। माइनस टू थर्टी एट परसेंट की पर्टिकुलर मंदी रही है आज बाजार में। और सबसे ज़्यादा देखने वाली बात यहाँ पे ये है कि निफ्टी का जो आईटी इंडेक्स है उसमें मोर देन 2.9% का फॉल हुआ है। तो ये जो पर्टिकुलर इंडिकेशंस हैं ये हमें क्या बताना चाह रहे हैं, इसको हम निफ्टी के जो आईटी इंडेक्स के तीन मेजर पिलर हैं Infosys, TCS और WIPRO, इनका एनालिसिस करेंगे और इनका Technical analysis करने के बाद हम ये पता करेंगे कि इनके जो रिसेंट सपोर्ट हैं वह कहां निकल के आ रहे हैं। दोस्तों, यदि निफ्टी के आईटी में आप समझ लीजिए सेलिंग हो रही है तो ये ये दर्शाता है कि market में कुछ सीरियस कंसर्न है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आपको पता है जैसे ही फेड जो है रेट कट करेगा सबसे ज्यादा जो बेनिफिशियरी सेक्टर रहेगा that will be the IT sector, क्योंकि आने वाला समय जो है हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, टेस्ला का है, और ये जो Infosys, Wipro और TCS हैं ये पर्टिकुलरली बेसिकली इसी सेक्टर को कैटर करते हैं जहां पे रेट कट से आपके कुछ बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो ये बेसिकली आपको ये इंडिकेशन देना चाह रहा है जो आने वाले समय में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि फेड जो है पांच, एटलीस्ट पांच रेट कट्स करेगा, वो पांच ना होके मे बी थ्री या फिर टू में लाई करेंगे। तो market जो है इन सभी चीजों को एडवांस में कंसीडर करके चलता है। और जो स्टॉक जिसको हम डिस्कस करना चाह रहे हैं ये Infosys है।
पहला हमारा
Infosys is currently trading at at the P of, you can see the P of this particular Infosys at 26.6, price to book जो है 8.9 है और 15% की सेल्स ग्रोथ रही है पिछले पांच सालों में। तो ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है ये ये बताता है कि Infosys एक बहुत बढ़िया कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, लेकिन ये स्टॉक अभी रिसेंटली अप्रोक्सीमेटली 1200 का बॉटम बना के आया है। आप यहां पे ऑब्जर्व करेंगे in the month of April 23 only the stock was trading in the range of 1200 rupees only. तो 1200 से यहां पे ये जो 17% का एक पुल बैक आया था ये बेसिकली उसी की प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है। यदि ये Infosys में एक प्रकार की प्रॉफिट बुकिंग है तो यहां पे स्टॉक जो है इस पर्टिकुलर रीसेंट रेजिस्टेंस से फिर से आपका बाउंस बैक होना चाहिए। और इस स्टॉक का जो रिसेंट में सपोर्ट रहा है, जो रेजिस्टेंस इसने ब्रीच किया था एक हैवी वॉल्यूम के साथ, यहां पे आप देख सकते हैं कि Infosys का लास्ट रेजिस्टेंस जो था दैट वाज अराउंड 1572। तो इस 1572 को जब इसने ये ब्रीच किया तो ये पर्टिकुलरली अब जब स्टॉक नीचे आएगा तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पे इसके काम करेगा। तो आने वाले दिनों में यदि ये 1572 का लेवल टूटता है तो फिर इसका जो नेक्स्ट फ्री फॉल है वह आप कम से कम यहाँ पे नेक्स्ट जो सपोर्ट निकल के आ रहा है that is fifteen hundred rupees approximately. 1500 की रेंज में एक बहुत बढ़िया एक्यूमुलेशन हुआ है, तो ये मेरे हिसाब से 1500 रुपए के नीचे नहीं जाना चाहिए। तो इन Infosys में आप इन लेवल को मार्क कर सकते हैं और यदि आप परचेस करने की सोच रहे हैं तो आप अपनी परचेस को वन थर्ड के फॉर्म में कन्वर्ट कर लीजिए। आप अपने ओवरऑल जो इन्वेस्टमेंट आप करने वाले हैं उसको तीन भागों में बांट दीजिए और जैसे जैसे Infosys नीचे आता है आप इसमें एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। बहुत शानदार स्टॉक है ये। आने वाले समय में जब रेट कट होंगे तो फर्स्ट जो सेक्टर है जो सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी रहेगा वह IT sector ही रहेगा। सेकंड सेक्शन, सेकंड सेक्टर जो रहेगा that will be the finance sector. जितने भी एनबीएफसी से रिलेटेड stocks हैं वो market में चलना शुरू करेंगे, क्योंकि आप पिछले दो से तीन सालों से ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि ये पर्टिकुलर स्टॉक अपने एक कंसोलिडेशन रेंज में फंसे हुए हैं और जो इनमें इन्वेस्टर हैं उनको किसी भी प्रकार का रिटर्न नहीं मिला है। एचडीएफसी ने भी, एचडीएफसी बैंक की यदि अपन बात करें तो एचडीएफसी बैंक ने भी पिछले तीन सालों से आपको जीरो रिटर्न दिया है। तो ये सब बातें यही इंडिकेट करती हैं कि आने वाला समय जो है सेक्टर रोटेशन होगा और सेक्टर रोटेशन होगा तो पैसा वहीं जाएगा जो पिछले कई सालों से नहीं चले हैं, जो अंडर वैल्यूड है पैसा वहीं पर रोटेट होगा from the over bought particular positions. तो ओवर बॉट पोजीशंस कौन-कौन सी हैं market में? बहुत सारे आप इस प्रकार के स्मॉल कैप कंपनीज हैं जिनकी किसी प्रकार की अर्निंग नहीं है, तो पैसा निकल के इसी प्रकार के stocks में जाने की पूरी प्रोबेबिलिटी है। चलिए आगे देखते हैं हमारा डिस्कशन में नेक्स्ट स्टॉक जो है TCS है। TCS is basically a brand और you can say that a poster boy of the Tata, Tata group. तो ये एक बहुत स्ट्रांग फंडामेंटल कंपनी है, लेकिन यहाँ पे आप ऑब्जर्व करेंगे कि TCS जो है एक एम पैटर्न बना रहा है। तो ये एम पैटर्न जो है बेसिकली एक बियरिश पैटर्न को इंडिकेट करता है। तो मेरे हिसाब से इस पर्टिकुलर स्टॉक में आने वाले दिनों में आप एक नरमी देखेंगे। Either the stock is going to consolidate in the same range, और यहाँ पे यदि निफ्टी के सेंटीमेंट खराब होते हैं तो एक आप अच्छी बिकवाली भी देख सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे कि TCS जो है किस लेवल से उठ के आया है। तो यहाँ पे यदि आप TCS का लेवल देखेंगे तो it has given you a run up of approximately how much, 41% in 600 days. तो यहाँ पे आप समझ लीजिए 20% का रिटर्न एक पर्टिकुलर सालाना स्टॉक ने आपको दिया है। इसीलिए मैं इस टाइप के स्टॉक को एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर बोलता हूं। लेकिन जब कभी भी इस प्रकार के रिटर्न मिलते हैं तो क्योंकि market के सेंटीमेंट खराब है तो यहाँ पे आप एक प्रकार से प्रॉफिट बुकिंग देखेंगे। तो ये जो प्रॉफिट बुकिंग है कब तक चलती है ये एक देखने के लायक चीजें रहेंगी। लेकिन यहाँ पे यदि आप टेक्निकल्स के बेसिस पे इसके लेवल फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे तो इमीडिएट इसका जो सपोर्ट निकल के आता है that is 3945। 3945 पे आपका इमीडिएट एक सपोर्ट है। लेकिन आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये जो एक बड़ी सी रेड कैंडल बनी है ये एक बड़े बियरिश मोमेंटम को दर्शाती है। तो ये बड़ा बियरिश मोमेंटम इस पर्टिकुलर सपोर्ट पे आके रुकेगा कि नहीं, उस पॉइंट पे जहां पे स्टॉक ने 41% का एक पर्टिकुलर रनअप दिया है बॉटम से, ये आने वाले समय में देखने लायक रहेगा। लेकिन आप इस स्टॉक के सपोर्ट पॉइंट नोट करके रख सकते हैं। इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट है यदि ये आपका थ्री नाइन फोर वन पे सपोर्ट नहीं लेता है तो इसका नेक्स्ट सपोर्ट जो निकल के आता है that is around three eight six eight and then the next support would be around in this particular range. ये इस स्टॉक का नेक्स्ट सपोर्ट है that is three six five zero, thirty six hundred fifty के अराउंड। ये जो है इस स्टॉक के लिए मेरे हिसाब से रेट कट के पहले बेस्ट सपोर्ट रहेगा 3650। तो 3650 को आप कंसीडर करके आप इस स्टॉक में एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। आईटी सेक्टर आने वाले समय में डेफिनेटली बूम करेगा, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ व्यू से आपका एक्यूमुलेशन रहना चाहिए। यहाँ पे आप हमारा जो थर्ड स्टॉक है, इस स्टॉक का नाम है WIPRO. WIPRO के साथ अभी रिसेंट में बहुत सारी रेड फ्लैग्स चल रहे थे और इसके बारे में बहुत सारी न्यूज चल रही थी market में, जो कि ये कंसर्न बता रही थी कि इनकी पर्टिकुलर बैलेंस शीट जो है अब धीरे-धीरे डिटेरियोरेट होती जा रही है, इनकी जो कंपाउंडिंग है वो कम होती जा रही है, बिजनेस की क्वालिटी कम होती जा रही है, कस्टमर का रिटेंशन जो है कम होता जा रहा है। तो ये सब रेड फ्लैग होने के बावजूद जो है स्टॉक आप देखिए, मैं जो हमेशा आपको एक बात बोलता हूं, जब market गिरता है तो अपने साथ बहुत सारे नेगेटिव सेंटीमेंट लेके आता है। तो ये जो स्टॉक है अपने लाइफ टाइम हाई से कितने परसेंट करेक्ट हुआ है, यहाँ पे आप मान के चलिए ये अप्रोक्सीमेटली 51% का करेक्शन था। और इस पॉइंट पे जब ये 51% करेक्ट हो गया था, यहाँ पे market में बहुत सारी इसके बारे में निगेटिव न्यूज चल रही थी और उसी के अपोजिट में एफआईआई और डीआईआई इस स्टॉक में कंटिन्यूअसली क्या कर रहे थे, एक्यूमुलेशन कर रहे थे। इसीलिए मैं आपको हमेशा ये दोस्त बोलता हूं, दोस्तों ये बोलता हूं कि आप market की न्यूज के बारे में ज्यादा बॉदर मत करिए। market में न्यूज इसलिए दिखाई जाती है ताकि वो स्टॉक के प्राइस को नीचे लाके उसमें एक्यूमुलेशन कर सकें। और इसी का वाइस वर्सा भी उतना ही एप्लीकेबल है। जब स्टॉक जो है बहुत ज़्यादा रैली कर जाता है तो इस पॉइंट पे उनको क्योंकि निकलना रहता है तो market में आपको बहुत सारे पॉजिटिव सेंटीमेंट क्रिएट किए जाएंगे, पॉजिटिव न्यूज़ दिखाई जाएंगी उस स्टॉक उस सेक्टर के बारे में, ताकि आप उस सेक्टर में बुलिश होएं और वहां से उनको जो है अपने स्टॉक में से एग्जिट मिले, क्योंकि उनकी जो पोजीशन है उसको market में लिवरेज करने के लिए उनको चाहिए बहुत सारे बायर्स, और उनको जब एक्यूमुलेशन करना है तो बहुत सारे उनको चाहिए सेलर्स। तो ये दोनों चीजें कैसे पॉसिबल हैं ये आप खुद ही अपनी जनरल अंडरस्टैंडिंग से समझ सकते हैं। जब तक market में कोई निगेटिव न्यूज नहीं रहेगी तब तक बहुत सारे सेलर्स नहीं होंगे, और जब तक market में बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज नहीं रहेंगी तब तक बहुत सारे बायर्स नहीं रहेंगे। तो जब कभी भी market में इस प्रकार की न्यूज आने लगे कि आने वाले समय में आईटी सेक्टर में मंदी है, रिसेशन है, बस आपके दिमाग में वहां से कैंडल जल जानी चाहिए कि अब जो है स्टॉक जो है ऊपर की तरफ रैली करना शुरू करेगा आने वाले 1 से 3 महीने में, क्योंकि 1 से 3 महीने में वो अपना पूरा एक्यूमुलेशन कर लेते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे स्टॉक का डिस्ट्रीब्यूशन होता है और अगेन फर्दर यहाँ पे market में करेक्शन होता है। दोस्तों market में यही केवल 3 साइकिल होती हैं, एक्यूमुलेशन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड करेक्शन, इसके अलावा और कुछ नहीं होता। तो ये market बहुत सिंपल है, आपको इसको बहुत सीरियसली नहीं लेना है। आप केवल इस बात को समझिए कि ऑपरेटर क्या सोच रख रहा है और नेगेटिव न्यूज के पीछे वाकई में कोई रीजन है भी कि नहीं है। ओके, चलिए होप करता हूं ये वीडियो आपकी इन्वेस्टमेंट में कुछ वैल्यू ऐड करेगा। अगर आपको ये पर्टिकुलर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you.